नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। सर्दियों के मौसम में हम जनरली सूप पीते हैं। आइए एक तरह का सूप Tomato Shorba बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। Tomato Shorba को बनाने के लिए मैंने कुकर लिया है, आप कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, एक तेज़पत्ता डालेंगे, स्वादानुसार सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, एक बड़ी इलायची मैंने डाला है, आप हरी इलायची भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चार पांच साबुत काली मिर्च डाल देंगे, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, थोड़ा साबुत धनिया, सौंफ और जीरा डाल देंगे। थोड़ा इसे चटकने देंगे। मैंने आठ टमाटर को बड़े-बड़े कट किए हैं, उसको डाल देंगे। छः सात लहसुन की कलियां डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने कट किया है। एक टेबल स्पून इसमें पुदीना डाल देंगे। तीन टेबल स्पून इसमें फ्रेश धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया और पुदीना का स्टेम कट करके इसमें डाल देंगे। स्वादानुसार नमक डाल देंगे। एक कप इसमें पानी डाल देंगे। ढक्कन लगा करके इसे एक सीटी देंगे। सब बॉईल हो गया है, अब इसे ठंडा करेंगे। बड़ी इलायची और तेज़पत्ता इसे निकाल लें। हैंड ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर लें या फिर आप मिक्सी से भी पीस सकते हैं। अब आप इसे छान लें। किसी चम्मच की सहायता से आप इसे दबा करके छान लें। यदि आपको थोड़ा मीठा पसंद है तो आप थोड़ी सी चीनी डाल दें। Tomato Shorba हम थोड़ा पतला पीते हैं, इसमें आधा कप गर्म पानी डाल दें। आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। मैं एक स्पेशल तड़का लगा रही हूँ। एक चम्मच तेल लिया है, आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। फाइनली चॉप्ड इसमें छः सात गार्लिक डालेंगे। एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डाल देंगे। स्वादानुसार मिर्च डाल देंगे। इसे थोड़ा भून लेंगे। अब इसे सूप में डाल देंगे। जब इस तरह का तड़का ऊपर से डालते हैं तो काफ़ी टेस्टी बनता है। देखिए बनके तैयार हो गया है। अब इसे ग्लास में या सूप बाउल में सर्व करें।
तो यह था Tomato Shorba बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव Reena's food Corner में कमेंट करें। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें और bell icon दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.